आज में रिव्यू करने लगी हूँ हॉर्स टेल शेंपू इजमीर ब्यूटी ब्रैंड की तरफ से और आज कल बहुत की ट्रेंडिंग है इजमीर के प्रॉडट्स केते हैं कि तुर्किश लिबॉर्टरी में मैनुफेक्चर हो रहे हैं और इनकी क्लेम्स इस तरह हैं कि ये हैर ब्रोथ बढ़ाता है और भी हेर फॉल्व करता है जो भी प्रॉब्लम्स है हेर की वो सौल्व करता है इस मीर के प्रॉडट्स खास पर ये हॉर्स टेल शेंपू बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग है बहुत सारे ब्लॉगर्स इस ब्रेंड को प्रॉमोट कर रहें इस शेंप चलें रिवीव करते हैं दिखते हैं कि मुझे क्या रिजर्ट से यह जो हॉस्टेल शेंपू है यह मैंने ओर्डर किया था इसकी मैंने पेमेंट के थी 1350 रूपीज फॉर एच रूपीज फॉर शेंपू, रूपीज फॉर रूपीज फॉर कंडिशनर और डिलीवरी चार्जज अराउंड फी 150-200 थे तो इस तरह से इसकी मैंने पेमेंट के थी टू-200 ml के बॉटल है, 200 ml शेंपू, 200 ml कंडिशनर जो क्लेम करते हैं इस ब्रैंड के प्रॉडक्स के लिए यह करते हैं कि यह जो शेंपू है, इस हॉस्टेल शेंपू, इट इंक्रीज इस एहर ग्रोथ, एहर ग्रोथ पर फोकस करता है और जो बहुत पास्ट पेस पे हैर ग यह बॉटल मैंने पूरी खाली कर दिया है, यह बॉटल बिलकुल खाली है, कंडिशनर और शेंपू दोनों के, तो मुझे इसके डिजायर रिजर्ट्स मिले, मेरे हैर ग्रोथ, आप यकीन नहीं करेंगे, मेरे हैर ग्रोथ बहुत कम होती है, तो जब से मैंने यह यह शेंप करना बन कर दिया, तो फिर वापिस हेर ग्रोथ जो है, अपने नॉर्मल पेस पे आ गई, तो इसका मतलब है कि अगर हम चाते हैं हेर बढ़ाना, तो इसको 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 कंडियू करना पड़ेगा, अगर एक बॉटल खतम हो जाए, तो हमें इसको फिर से कंडियू करना अच्छा, आख दूसरी बात यह कि इसमें और मेरे डेंडर इसको इसको सॉल नहीं करता है, तो हेर ग्रोथ ऑप बहुत अच्छी तरीके से बढ़ाता है, बहुत अच्छे तरीके से बाल गूरू करना शुरू हो जाते हैं, विसिबली फील होता है कि बाल बढ़ रहे हैं, और बहुत ही फास्ट पेस्ट पे बढ़ते हैं और एक बात मैंने नोट की इस शैंपू की कि ये बहुत ड्राइ कर देता है बालों को तो I have no idea किस तरह के केमिकल्स हैं जो बालों को इतना ड्राइ कर देते हैं अगर ये मैं कंडिशनर ना मंगवाती इसके साथ तो फिर मुझे कोई और कंडिशनर यूज़ करना पड़ता है कि इतना बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राइ हो जाते हैं फ्लेकी हो जाते हैं कंगी करने में नहीं आते हैं जब तक आप कंडिशनर ना लगाएं तो इसके लिए इस शैंपू के साथ कंडिशनर लगाना सबसे बे सब्सक्राइब करता है उसके इलावा एक्सपेंसेव है ठीक है 200 ml बॉटल 3050 रुपीज की वली और अगर आप ज्यादा बॉटल ज्यादा पॉंटिटी की आउटर कहना चाहते हैं जैसे कि 400 ml की बॉटल की 2400 रुपीज की है तो इस तरह से यह थोड़ा कॉस्टली है इनकी बॉने चीमेघर आप वीज में जो ब्लीन इस तपर लएक्याइब है चीमा आपकेजनग बाउंथे लूपीम tightly है प्लास्टिक किया बशी आविक कर अप्रावोगा है चीमार यहाइब जीन रुठ फर सक्ते हैं अनम ने यह उताऑन प्लास्टिक मैं मैं रही जचरण कर सकत हैं जिनके स्कल्प जो है बहुत ज़्यादा ड्राय होती है या फिर उन लोगों के लिए यह सूटवल नहीं रहेगा शैंपू तो दिस वाद अलगा हो तो पीज लाइब करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यूज